Audio Jungle.
Subscribe करें B news को और बेल आइकन दबाएं।
बिहार भारत के पूर्व भाग में स्थित एक विशेष राज्य है, जो कि ऐतिहासिक दृष्टिकोण से भारत का सबसे बड़ा केंद्र है, या फिर ऐसा कहना गलत नहीं होगा कि बिहार के बिना भारत अधूरा है। चिरांद, छपरा से 11 किलोमीटर स्थित सारण जिला का सबसे महत्वपूर्ण पुरातत्व स्थल 2000 ईस्वी पूर्व है। एक, दो, बौद्ध धर्म के लोगों द्वारा यहाँ विहार करने के कारण इस राज्य का नाम बिहार पड़ा। यहीं पर भगवान बुधवार का जन्म हुआ और इसी पावन भूमि पर महाबोधि मंदिर स्थित है। बिहार की पावन भूमि पर अनेकानेक संतों का जन्म हुआ। इसी पावन भूमि पर आचार्य चाणक्य और आर्यभट्ट जैसे तीन विद्वान और वैज्ञानिक हुए। जब दुनिया के बहुत से हिस्सों में लोग पढ़ना लिखना भी नहीं जानते थे, उस समय शिक्षा का सबसे बड़ा केंद्र नालंदा विश्वविद्यालय बिहार की राजधानी पाटलिपुत्र वर्तमान में पटना में स्थित था। नालंदा विश्वविद्यालय के कुलपति खुद आर्यभट्ट थे। आर्यभट्ट एक गणितज्ञ और खगोल वैज्ञानिक थे। बिहार की ही पावन भूमि पर अशोक, अजातशत्रु, बिंबिसार और अन्य बहुत राजाओं का जन्म हुआ। आज़ाद भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का जन्म भी बिहार में ही हुआ है। सिखों के दसवें गुरुवार गोविंद सिंह का जन्म भी बिहार के राजधानी पटना में हुआ। आज भी भारत के सबसे ज्यादा आईएएस बिहार से ही निकलते हैं, लेकिन लगातार विदेशियों के आक्रमण और घटिया राजनीति के कारण बिहार भारत के सबसे गरीब और पिछड़े राज्यों में से एक हो गया है। विश्व में शिक्षा के केंद्र का गौरव प्राप्त करने वाले इस राज्य में साक्षरता दर अन्य राज्यों से कम हो गई है और रोजगार न मिलने के कारण पलायन एक बहुत बड़ी समस्या बन चुका है।